दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जीविका क्या है जीविका के उद्देश क्या क्या है इसकी अस्थापना कप की गई और इसमें आप जोब कैसे पा सकते हैं तो यह सारा कुछ हम बारे बारे से समझेंगे तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जीविका क्या ह ये बिहार सरकार द्वारा चलाई गई एक पर्योजना है दोस्तो सिंपल भासाम अगर हम समझें तो बिहार सरकार के द्वारा चलाई गया एक योजना है जिसका नाम है जीविका दोस्तो यह जीविका पूरे बिहार में चल लाई है आप लोगों के छेतर में भी चलता होगा दोस्तो इसमें basically महिला जूरती है जो की गरीव और निर्धन है और जिसकी आयू 60 साल से कम है और साधी सुदा है। तो दोस्तो अब हम समझते हैं कि इसके उद्देश से क्या है। दोस्तो गरामीन समुदाई की निर्धन महिलाओं का आर्थिक एबं समाजिक ससक्तिकरन जीव का पर्योजना का एक महत्रपूर्ण लक्ष है। दोस्तो इसकी सुरुवात बिहार में सबसे पहले 2 अक्टूबर 2007 को 222 की सहायता से इसकी सुरुवात किया गया था। दोस्तो आज की डेट में यह पर्योजना पूरे बिहार में सफलता पुर्वक कार्ज कर रही है। अधार मिल गया है इस पर्योजना के माध्यम से आज बिहार की निर्धन महिलाओं का ससक्ति करन हुआ है। बिहार सरकार इस पर्योजना को और आगे बढ़ाने के लिए सभी परकार का सहयोग दे रही है। दोस्तो इसका मतलब यह है कि यह जो योजना बिहार सरकार की है यह धीरे धीरे और बढ़ेगी और यह जल्द खतम होने वाले में से नहीं है। तो दोस्तो अब हम यह समझते हैं कि आप इसमें ज्वाब कैसे पा सकते हैं। जाकते हैं कि जीवका में कौन सी भायकेंसी अभी आई हुई है जिसके लिए आपका सेलेक्षन शिर्फ और सिर्फ इंटर्व्यू के अधार पर किया जाएगा दोस्तो इसके लिए आपको CLF पे जाना पड़ेगा और CLF पे जाके आपको पता करना पड़ेगा कि कौन सी भाइकेंसी अभी जीबका में आई हुई है तो आपको CLF पे बता दिया जाएगा कि कौन सी भाइकेंसी आई हुई है तो इसके लिए आपको एक application जमा करना पड़ेगा और एक passport size photo जमा करना पड ऩरवीव पर आपका selection हो जाएगा दोस्तों इसके Next Video में हम लोग समझेंगे कि जीवका के किस पोश्ट के लिए कितना से जली दिया जाता है जीवका सरकारी है या फिर गैर सरकारी है जीवका के exam में किस परकार के question पूछे जाते हैं तो दोस्तों इसके नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए कमाल के इंफोर्मेशन के लिए इस वीडियो को लाइक कर देजिए और अपने दोस्त लोगों के साथ इस वीडियो को हुमर्च के सेयर कर देजिए एकदम मज़ा आया और मैं यह जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं